हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं SubStringxorQueries, ठीक है। Problem number two five six four leetcode, ठीक है। तो ये एक अच्छा प्रॉब्लम हमें लगा है, तो अब इसका देख लेते हैं प्रॉब्लम स्टेटमेंट क्या है। और आप अगर वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो मैं गारंटी देता हूँ कि आपको इस प्रॉब्लम का एक ही कॉन्सेप्ट समझ में आपको आ जाएगा, ठीक है। तो आप देखते हैं प्रॉब्लम स्टेटमेंट क्या है कि एक आपको स्ट्रिंग दी गई है, ठीक है, और आपको एक क्वेरीज वेक्टर ऑफ वेक्टर दिया जाएगा, ठीक है, क्वेरीज, क्वेरी नाम का वेक्टर ऑफ वेक्टर दिया जाएगा। अब इसमें क्या है कि दो एलिमेंट्स दिए जाएंगे इसमें, ठीक है। अब दो एलिमेंट ये क्या है, एक फर्स्ट एक सेकंड, ठीक है। तो अब इसमें बोला है कि अगर हम वैल्यू और इसका जॉर ले फर्स्ट के साथ, मतलब फर्स्ट ऑफ आई, किसी भी पहले एलिमेंट के साथ अगर इसका जॉर लें तो सेकंड ऑफ आई आना चाहिए। तो अब आप बताइए कि अब देखिए, अब आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि वैल्यू जॉर लेना फर्स्ट ऑफ आई के और वैल्यू आ जाना चाहिए, जो जॉर इनका आना चाहिए इन दोनों का, वो सेकंड ऑफ आई आना चाहिए। अब ये वैल्यू क्या है, ये वैल्यू ये है कि स्ट्रिंग का आप कहीं से भी कहीं तक का स्ट्रिंग का आप लेंगे और उसका डेसिमल में कितनी उसकी वैल्यू होगी। मान लीजिए स्ट्रिंग था one zero one one zero one, तो इसका अगर यहाँ से यहाँ तक का वैल्यू निकालेंगे तो ये जो वैल्यू आने वाली है वो one zero one one zero one decimal notation में इसकी जो वैल्यू होगी वो फाइव होगी, ठीक है। तो फाइव का जॉर अगर आप जीरो के साथ ले, ठीक है, तो क्या फाइव आएगा, ठीक है, तो फाइव आ गया, ठीक है, ये सेकंड आ गया। तो अगर सेकंड आ रहा है किसी वैल्यू का जॉर लेने के बाद फर्स्ट के साथ अगर सेकंड आ रहा है तो वो उस वैल्यू का जहां हम ले रहे हैं उसका फर्स्ट जो इंडेक्स है और उसका जो लास्ट इंडेक्स है उस डेसिमल का, ठीक है, उस बाइनरी का, हमको वो एज अपना आंसर उसमें रखना है। जैसे इसका फर्स्ट इंडेक्स हो जाएगा जीरो और इसका आखिरी वाला इंडेक्स हो जाएगा टू, तो जीरो कॉमा टू इसका क्या हो जाएगा, एक जीरो कॉमा टू हमारे पास इसका वो हो जाएगा रेंज जिसमें इसकी वैल्यू उतनी बन रही है जिसका हम फर्स्ट के साथ अगर जीरो के साथ जोड़ लें तो फाइव आएगा, ठीक है। इसी तरह वैल्यू अगर टू बनाना है तो वन के साथ जोड़ किसका लें, वन के साथ अगर हम, हमें पता है कि अगर इस, इस वैल्यू को लें one comma one, one comma one इसकी वैल्यू है थ्री, अगर थ्री के साथ जोड़ हम वन का लें तो बन जाएगा टू, ठीक है। तो हमारा जो आंसर होने वाला है वो टू इस केस में टू कॉमा थ्री हो जाएगा। तो दो हमारे पास वो बनेंगे, ठीक है, हमको वेक्टर ऑफ वेक्टर रिटर्न करना है जीरो कॉमा टू और टू कॉमा थ्री, ठीक है। तो यही प्रॉब्लम स्टेटमेंट है बेसिकली। अब देखते हैं, इसको समझते हैं। देखिए जॉर की एक प्रॉपर्टी होती है कि अगर आप एक्स जॉर एक्स करेंगे तो वो बन जाएगा जीरो, ठीक है, ये प्रॉपर्टी हमें मालूम होती है। अगर एक्स जॉर वाई है इक्वल्स टू कोई जेड है, अगर इसके साथ अगर हम वाई का जॉर लें तो ये बन जाएगा एक्स इक्वल्स टू जेड और ये बन जाएगा जॉर वाई। अगर हम दोनों तरफ जॉर मान लीजिए वाई का ले लें, ठीक है, तो ये वाई जॉर वाई कितना बन जाएगा जीरो। और किसी भी एलिमेंट का अगर हम जीरो के साथ जॉर लेते हैं उसकी प्रॉपर्टी होती है कि वो एलिमेंट वही बन जाता है, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टीज़ आपकी जॉर की बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आपको बहुत सारे प्रॉब्लम में ये सब देखने को मिलेगा और आप इससे बहुत सारे प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। अगर किसी भी नंबर का जीरो के साथ जॉर लेंगे तो वो नंबर इटसेल्फ बन जाएगा, और किसी के नंबर के साथ अगर उसी नंबर का जॉर ले लेंगे तो वो जीरो बन जाएगा। तो इस केस में देखिए आप ये वाई जॉर वाई, मैंने क्या कर दिया, जीरो बन गया और जीरो और जॉर एक्स जो है एक्स बन जाएगा और इधर वाई जॉर ये जेड जॉर वाई बन जाएगा। यही प्रॉपर्टी हम इस पे लगाते हैं। अब ये देखिए वैल्यूज और फर्स्ट आई है, तो हम एक काम करते हैं दोनों तरफ फर्स्ट आई के साथ जॉर ले लेते हैं। तो अगर दोनों तरफ हम फर्स्ट आई के साथ जॉर लेंगे तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। अगर हम इसकी फर्स्ट आई के साथ जॉर ले लेते हैं, ठीक है, जॉर ऑफ फर्स्ट आई और जॉर ऑफ फर्स्ट आई, ठीक है, तो इधर वैल्यू क्या होने वाली है, जीरो, और इधर वैल्यू क्या हो जाएगी, ये सेकंड जॉर इतना। तो यहाँ पे वैल्यू की जो वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी सेकंड आई जॉर फर्स्ट आई। अब आप बताइए क्या आपको सेकंड आई और फर्स्ट आई हर एक आइट्रेशन में आपको मालूम है? इधर देखिए जीरो फाइव था तो आपको जीरो फाइव और वन टू था, ठीक है, वन टू जीरो फाइव। तो अब इसका जॉर आप क्या निकाल नहीं सकते, आराम से निकाल सकते हैं। जॉर आप डायरेक्ट वो कीबोर्ड पे ये वाला बटन है, आप उसको डायरेक्ट करिए, फर्स्ट और सेकंड फाइव हो जाएगा और इसका वन टू का जॉर थ्री। अब आपको सर्च करना है फाइव और थ्री किस कहाँ पे, स्ट्रिंग में। स्ट्रिंग में आपको फाइव और थ्री सर्च करना है कि स्टार्टिंग से, जैसे मान लीजिए आपकी ये स्ट्रिंग थी, ठीक है, one zero one one zero one. अब इधर से आपको सर्च करना है कि फर्स्ट फाइव कहाँ पे मिलेगा। और हाँ, और आपको एक बार बता दूं, अगर यहाँ पे दो फाइव पॉसिबल है, एक ये इधर, एक यहाँ से यहाँ तक, एक यहाँ से यहाँ तक। अब इसकी एलिमेंट क्या है, वो जीरो से टू है और इसका इंडेक्स कहाँ क्या क्या है, थ्री से फाइव है। तो बट आपको आंसर अगर बहुत सारे आंसर पॉसिबल है, जैसे दो आंसर यहाँ पॉसिबल है फाइव के लिए, पहले वाले के लिए, तो अब लेकिन आपको ये जिसका लोअर ये वाला जो, ठीक है, जो इसका लेफ्ट वाला, ये लेफ्ट और ये राइट, तो इसका जो जिसका कम है ये लेफ्ट, वो आपका आंसर होगा, ये आपका आंसर निगलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो जीरो कॉमा टू इस केस में आंसर हो जाएगा। तो अब आप समझ गए, तो आपको अब प्रोसेस को उल्टा करना है कि सेकंड और फर्स्ट आई को जॉर करके अब वो वैल्यू ढूंढनी है आपको कहाँ पे, स्ट्रिंग में, ठीक है। इतना चीज़ क्लियर होगा, स्ट्रिंग में अब वो वैल्यू ढूंढनी है, ठीक है। अब देखते हैं, अगर हम अब देखिए मान लीजिए टेन की पावर फाइव नंबर्स हैं, ठीक है, मैक्सिमम टेन की पावर फाइव नंबर हैं। तो अब आपके पास जो आप जॉर करके जो वैल्यू निकाल लेंगे वो ओ ऑफ एन मतलब टेन की पावर फाइव हो जाएगा। ओ ऑफ टेन की पावर फाइव हर एक नंबर के लिए आप जाके सर्च करेंगे स्ट्रिंग में, ठीक है। ये मान लीजिए आपकी कोई स्ट्रिंग है, ठीक है, इतनी बड़ी सी स्ट्रिंग है, मान लीजिए इतनी बड़ी कोई स्ट्रिंग है, इसकी साइज एम है। तो अगर अब आप इस इंडेक्स से देखेंगे कि यार यहाँ से यहाँ तक पॉसिबल है क्या वो नंबर, फिर यहाँ से यहाँ तक पॉसिबल है, यहाँ से यहाँ तक पॉसिबल है, तो क्या हो जाएगा, ये ओ ऑफ एम टाइम्स मान लीजिए ओ ऑफ एम लगेंगे, ठीक है, अगर आप इसको अच्छे से ऑप्टिमाइज करके करेंगे कितना भी, ठीक है, ओ ऑफ एम लग जाएंगे, क्योंकि इधर अगर नंबर आप हटाएंगे तो इधर का ऐड करेंगे, इधर का हटाएंगे तो इधर का ऐड करेंगे, ओ ऑफ मान लीजिए एम और इंटू हर एक नंबर के लिए आप चेक करेंगे टेन की पावर फाइव, तो वर्स्ट केस में, और ये इसकी वैल्यू मान लीजिए टेन की पावर फोर मैक्सिमम जा रही है, तो ओ ऑफ जो है टेन की पावर नाइन, और आपका यहाँ सिंपली हमें दिख रहा है कि टी एल ई आ जाएगा, क्योंकि मैक्स केस में ये समझ लीजिए टेन की पावर सेवन या टेन की पावर एट ऑपरेशन से ज़्यादा हम नहीं कर सकते, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमारे पास टी एल ई आ जाएगा। तो अब इसको करने का क्या तरीका है, हम प्री कंप्यूट करें। प्री कंप्यूट कैसे करेंगे अपनी चीज़ों को हम, जैसे मान लीजिए हमारे पास स्ट्रिंग थी one zero one zero one zero, ठीक है, यहाँ पे ये हमारे पास स्ट्रिंग थी। अब हम प्री कंप्यूट कैसे कर सकते हैं, हम यहाँ से देखेंगे। अच्छा, एक बात हमारे पास क्लियर है कि अगर बहुत सारे आंसर पॉसिबल है तो जिसका लेफ्ट ऑफ आई कम है वो हमारा आंसर होगा। तो इसका मतलब इस एलिमेंट से जितने भी नंबर पॉसिबल है पहले वो हमारा आंसर ये देगा। जैसे यहाँ से क्या ये अगर हमको वन की ज़रूरत होती, वन की, तो क्या ये वन खुद दे देता? तो इसका मतलब वन तो जीरो वाला एलिमेंट कौन कौन सा नंबर दे रहा है हम ये देख लेंगे, वन दे देगा। ये अगर ज़रूरत होती तो क्या ये दे देता? ठीक है, दे देता बिल्कुल, तो दो भी दे देगा ये। ज़रूरत पड़ने पे क्या ये फाइव दे देगा? वन जीरो वन फाइव भी दे देगा। ज़रूरत पड़ने पे क्या ये फाइव के बाद जो है ये हो जाएगा कितना, इलेवन, ठीक है, तो ज़रूरत पड़ने पे ये इलेवन भी दे देगा। और ज़रूरत पड़ने पे क्या ये, ये दे देगा ट्वेंटी टू, ये ट्वेंटी टू भी दे देगा। और ज़रूरत पड़ने पे ये क्या दे देगा, फोर्टी फाइव भी दे देगा। तो मतलब जीरोथ इंडेक्स ये सारे नंबर दे देगा, ठीक है। अगर हमको जो जॉर करेंगे हम किसका, फर्स्ट आई और जब सेकंड आई का हम जो नंबर निकाल लिए हैं, मान लीजिए इसको वेक्टर हम वी में रख ले रहे हैं, अब इसकी बार बार हम चर्चा नहीं करेंगे। मान लीजिए वी ऑफ आई हमको सर्च करना है इनमें से कोई भी, तो उसका स्टार्टिंग इंडेक्स क्या हो जाएगा, जीरो, ठीक है, उसका स्टार्टिंग इंडेक्स जीरो हो जाएगा। मान लीजिए उसकी वैल्यू हमको एट है, अब एट का हमें मालूम है, मान लीजिए ट्वेंटी टू है, सॉरी ट्वेंटी टू है, तो ट्वेंटी टू का स्टार्टिंग वैल्यू पता है हमको क्या हो जाएगा, इंडेक्स जीरो, क्योंकि जीरो इंडेक्स ट्वेंटी टू बना सकता है, यहाँ तक बना सकता है। तो अब हम क्या करेंगे कि हर एक नंबर के करस्पॉन्डिंग उसकी वैल्यू रखेंगे। वन के करस्पॉन्डिंग हम देखेंगे कि वो पहला बार कहाँ आ रहा है, जीरोथ इंडेक्स से उसको बनाया जा सकता है। टू को हम कहाँ से बना सकते हैं, जीरोथ इंडेक्स से। फिफ्थ को कहाँ से बना सकते हैं, जीरोथ इंडेक्स से। इलेवंथ को कहाँ से हम बना सकते हैं, जीरोथ इंडेक्स से। ट्वेंटी टू को हम कहाँ से बना सकते हैं, जीरोथ इंडेक्स से। और फोर्टी फाइव को कहाँ से बना सकते हैं हम, जीरोथ इंडेक्स से, ठीक है। तो ये कर सकते हैं। बट अगर आप यहाँ से ध्यान से देखेंगे, जीरो को जीरो को जीरो ही बना सकता है, कब, जीरो को ये वाला एलिमेंट ही बना सकता है। इसका मतलब जीरो कौन से एलिमेंट पे पॉसिबल है, वनथ इंडेक्स से पॉसिबल है। इसी तरह अगर आप देखेंगे जो थ्री है, थ्री को हम यहाँ से ही बना सकते हैं, यहाँ से यहाँ तक। थ्री के लिए तो क्या होना है, लगातार दो जीरो होने चाहिए। तो थ्री से थ्री कहाँ से बन सकता है, किस इंडेक्स से, थ्री बन सकता है सेकंड इंडेक्स से।
इसी तरह अगर आप ये देखेंगे ये वाला one one zero, one one zero की वैल्यू क्या होती है, सिक्स होती है, तो ये भी थर्ड इंडेक्स से ही पॉसिबल है। तो सिक्स की वैल्यू किस इंडेक्स से पॉसिबल है, सॉरी सेकंड, ये सेकंड इंडेक्स था ना, सेकंड इंडेक्स से पॉसिबल है सिक्स की वैल्यू, ठीक। तो अब इस तरह से आप क्या देखें कि यार ये सारी वैल्यूज़ का हर एक वैल्यू जो बन सकती है वो किस इंडेक्स से बन सकती है। आप इसको क्या करेंगे, एक मैप में आप इसको स्टोर कर सकते हैं, इंट कॉमा इंट आप एक मैप बनाइए एम पी, और सिंपली इस एम पी में जब वो पहली बार वो नंबर बन रहा है, मान लीजिए वन बन रहा था, पहली बार जब बन रहा है तो उस एलिमेंट को, उस इंडेक्स को आप उस, अ, एम पी में एम पी ऑफ वन आप ऐसे कर दीजिएगा आई, ठीक है। आई क्या है, आई जहाँ से वो बन रहा है, जहाँ से वो स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। आपको मैं कोड कमेंट में दे दूंगा, वहाँ से आपको क्लियर यही सब है उस कोड में, आप पूरा उस कोड को समझ आइएगा देख के, ठीक। मैं आपको इसमें सिर्फ कॉन्सेप्ट समझा रहा हूँ कि कॉन्सेप्ट क्या है इस प्रॉब्लम का। तो आपको क्या करना है, सिंपली आपको एक स्ट्रिंग जो दी उस स्ट्रिंग को आइट्रेट करना है, ठीक है। उस स्ट्रिंग में आइट्रेट करना है और यहाँ से देखना है कि क-, इस, इस इंडेक्स से कौन-कौन सी पॉसिबल नंबर्स बन सकते हैं, बट उस पॉसिबल नंबर के करस्पॉन्डिंग ये इंडेक्स डालना है। और हाँ, और अब ये कितने दूर तक करेंगे, ये आपको बहुत दूर तक नहीं करना है कि आप ओ ऑफ एम स्क्वायर, मान लीजिए स्ट्रिंग का साइज एम है, कि आपको एम तक करना है। क्यों? क्योंकि आपको जैसे ही नंबर टू इंटू टेन की पावर नाइन से एक्सीड हो, आपको वहीं तक करना है। और हमें मा-, मालूम है टू इंटू टेन की पावर नाइन मैक्सिमम कितने बिट पे बन जाता है। अगर आपको मालूम होगा ये कितने बिट पे बन जाता है बाइनरी के, ये करीबन बन जाएगा टू की पावर, अगर टू में इसको देखें तो ये पंद्रह या बीस, मैक्सिमम बीस उस तक जाएगा, ठीक है, बीस बाईस पच्चीस तक जाएगा, तो उतने पे ये नंबर एक्सीड करने लगता है इससे, ठीक है। तो उतने ही बिट तक आपको जाना है, उतने बिट तक के सारे नंबर का जो है उसके करस्पॉन्डिंग ये इंडेक्स डालना है। फिर यहाँ से जब आप करेंगे, अगर वो नंबर यूनिक कोई बन रहा है, कोई नंबर यूनिक बन रहा है, तो उसमें ये वाला इंडेक्स डालना है। फिर यहाँ से अगर आप इस आई से स्टार्ट करेंगे तो कोई नंबर अगर यूनिक बन रहा है तो आपको ये वाला आई डालना है। इसी तरह से आप करते जाएंगे और जो नंबर नया यूनिक बनता जाएगा, जिस इंडेक्स से बनता जाएगा, आपके याद रखिए बात, जिस इंडेक्स से वो नंबर यूनिक बनेगा, यूनिक, ठीक है, उस यूनिक नंबर में वो इंडेक्स डालिएगा मैप में, ठीक है। अगर आप ये डाल देंगे फिर बस आपको खेल खत्म है, क्योंकि आप उस वेक्टर we में आप फर्स्ट आई और सेकंड आई आप रखे ही हैं। बस अब क्या करना है, बस उस वेक्टर को, ठीक है, उस वेक्टर को, इस वेक्टर को इंट आई इक्वल्स टू जीरो से वी डॉट साइज तक आप चलिएगा, वी डॉट साइज तक आप चलिएगा। अब आप चलते समय ना बस अब उसको एमपी में सर्च करिएगा, इफ एमपी डॉट फाइंड, अगर वो वी ऑफ आई है, ठीक है, not equals to M P dot end, अगर इंड नहीं है तो भैया इसका मतलब आंसर तो पॉसिबल है, ठीक है, आंसर पॉसिबल है तो आप एक जो वेक्टर आंसर बनाएंगे, आप वेक्टर ऑफ वेक्टर जो आंसर बनाएंगे, ठीक है, vector of vector of answer बनाएंगे लेफ्ट और राइट, अ, इंडेक्स को रखने के लिए आंसर बनाएंगे, तो उस आंसर में आपको क्या करना है, बस पुश बैक कर देना है, क्या वो आई पुश कर देना है, और क्या पुश कर देना है, और आप क्या पुश करेंगे, जो भी नंबर यहाँ पे वी आई था, वी आई कितनी बार के बाद जीरो होगा। जैसे मान लीजिए अगर एक नंबर फाइव है ना, तो ये कितना इसका साइज होगा, उस साइज को आपको इस आई में प्लस करना है। जैसे आप ये फाइव है, ये बनना स्टार्ट हो रहा था वन जीरो वन जीरो वन इस यहाँ से, बट ये कहाँ तक इसका आखिरी करेक्टर कहाँ होगा, इस नंबर को आप टू से डिवाइड करिए, जितनी बार ये टू से डिवाइड होगा, फाइव को टू से डिवाइड करेंगे तो आएगा टू, फिर टू से टू को डिवाइड करिए बनेगा वन, वन को टू से डिवाइड करेंगे बन जाएगा जीरो। जितनी बार ये जब जीरो बनेगा तीन बार, तो इसको दो बार ऐड कर दीजिए, तीन बार में अगर जीरो बन रहा है तो दो बार ऐड कर दीजिए। यहाँ जीरो इंडेक्स था तो जीरो प्लस टू मतलब टू हो जाएगा इसका आखिरी वाला इंडेक्स। तो इसका आप क्या कर सकते हैं, लॉग एन, ये लॉग एन होता है, ठीक है, या तो आप लॉग एन से डिवाइड कर दीजिए इसको, किसको, वी ऑफ आई को, या तो आप लॉग एन से डिवाइड कर दीजिए, या तो आप अगर ये नहीं हो पा रहा है तो आप क्या कर दीजिए, सिंपली जो मैं कोड में लिखा हूँ इस आप वी ऑफ आई को काउंट एक बना दीजिए कि काउंट क्या होगा, कि कितनी बार में जीरो हो रहा है, उस काउंट को आपको आई में इसको ऐड कर देना है, ठीक है, सिंपली। और अगर हाँ, अगर ये पॉसिबल नहीं है, ए, हाँ इसमें एक माइनस वन कर दीजिएगा, अगर ये पॉसिबल नहीं है तो आपको सिंपली इसमें क्या कर देना है, आंसर में उस समय पुश बैक क्या कर देना है, minus one comma minus one, इसका मतलब वो एलिमेंट पॉसिबल नहीं है। बस इतना करिए, आपका क्वेश्चन हो जाएगा। आप कॉन्सेप्ट समझ लिए हैं, एक बार आप वीडियो सोल्यूशन में आप, अ, इसका, अ, जो कमेंट में आप इसका कोड देख लीजिए, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, नेक्स्ट कॉन्टेस्ट में। Thank you.